हमारे इस खास सेगमेंट एक्सप्लेनर में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। एक्सप्लेनर में बात आज उस वीडियो की जो लगातार चर्चा में है जब से सूर्य ग्रहण आया। कल सूर्य ग्रहण था, कल रात नौ बजकर बारह मिनट के आसपास उसकी शुरुआत होती है और दो बजकर दस मिनट तक ये सूर्य ग्रहण का जो सूतक काल था वो लगातार चल रहा था। लेकिन ये ऐसी खगोलीय घटना थी जो अब अगस्त 2044 तक कभी नहीं होगी और इसी वजह से वैज्ञानिक इंतजार कर रहे थे साल 2024 के इस पहले सूर्य ग्रहण का। इसके बाद से जब वैज्ञानिकों ने जो चीज़ अब नोटिस की है वो बेहद चौंकाने वाली भी है। Elon Musk ने बाकायदा एक वीडियो ट्वीट किया है। आपको कुछ तस्वीरें मैं यहाँ पर दिखाऊंगी, तस्वीरों के जरिए आप देखिए धरती जब घूम रही है तो उसमें एक काला गोल गड्ढा साफ-साफ दिखाई दे रहा है और वहां पर किसी भी तरीके की कोई रोशनी नहीं है। धरती पर जब ये काला धब्बा, काला गड्ढा इसको अगर कहा जाए, देखा गया वैज्ञानिकों की ओर से, तो वो भी चौंक गए थे कि आखिर ऐसा क्यों है। उसके बाद सोशल मीडिया पर ये जो वीडियो है Elon Musk जो ट्वीट करते हैं वो वायरल हो जाता है। कई सारे अलग-अलग बातें इसको लेकर होती हैं। कोई कहता है ये धरती पर ब्लैक होल है, या फिर जो वैज्ञानिक हैं वो भी उस वक्त समझ नहीं पाए कि आखिर ये जो गड्ढा है ये किस चीज़ का है। कई सारे यूजर्स, कोई कुछ लिखता है तो कोई इसको ब्लैक होल बताता है। कई लोग ये भी लिखते हैं कि ये काला धब्बा आखिर धरती पर कैसे आया, क्या ब्लैक होल अब वहां पर बन रहा है या इतना बड़ा गड्ढा धरती पर कैसे मौजूद है। तो कई सारे सवाल लोगों के मन में है, लेकिन बाद में वैज्ञानिक इसको स्पष्ट करते हैं कि ये जो काला धब्बा अब यहाँ पर धरती पर चलता हुआ दिख रहा है, जिसका वीडियो Elon Musk के द्वारा भी ट्वीट किया गया है, ये उस वक्त का है जब सूर्य ग्रहण हुआ था। तब जो वैज्ञानिक थे, जो अंतरिक्ष में थे, उन्होंने भी इस पूरे सूर्य ग्रहण पर उनकी भी निगाहें थी, क्योंकि 2044 अगस्त तक ऐसा सूर्य ग्रहण दोबारा देखने को नहीं मिलेगा और ये 50 सालों का अब तक का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण भी था। इसी वजह से वैज्ञानिक इसको लगातार नोटिस कर रहे थे। ये जो काला धब्बा है, दरअसल ये कोई किसी तरीके का ब्लैक होल नहीं है। ब्लैक होल के अलावा आपको बता दें, ये जो काला धब्बा है ये चंद्रमा की परछाई है जो धरती पर पड़ रही है, जिसको कि अंतरिक्ष से नोटिस किया गया है और उसी का ये जो वीडियो फुटेज है ये Elon Musk द्वारा ट्वीट किया गया था, जिसके बाद ये चर्चा का विषय बन जाता है। ब्लैक होल हम सब जानते हैं कि क्या है, इस पर वैज्ञानिक लगातार रिसर्च भी करते हैं। अंतरिक्ष में एक ऐसा स्थान है, एक ऐसी जगह है पूरे अंतरिक्ष में जहां पर जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बहुत ज्यादा है। गुरुत्वाकर्षण फोर्स इतना ज्यादा है कि वहां पर जो रोशनी है वो भी उस गड्ढे से बाहर नहीं आ पाती है। तो उस पर रिसर्चर्स अब भी लगातार काम कर रहे हैं, वैज्ञानिक अब भी लगातार काम कर रहे हैं, लेकिन कई सारे यूजर्स इसको ब्लैक होल ही समझ रहे थे। लेकिन ये ब्लैक होल नहीं है, बल्कि ये चंद्रमा की रोशनी है, चंद्रमा की जो परछाई है चांद की, वो धरती पर पड़ी है और इसी वजह से ये जो क्षेत्र है पूरा काला दिख रहा है, जिसकी तस्वीर खुद Elon Musk ने शेयर की। तो उसके बाद तमाम जो यूजर्स थे वो भी चौंक गए कि आखिर धरती पर ब्लैक होल कैसे आ सकता है। और कल सूर्य ग्रहण था, सूर्य ग्रहण भी हम जानते हैं किस तरीके की खगोलीय घटना है, जब धरती और साथ-साथ सूर्य के बीच में अचानक से चंद्रमा आ जाता है तो धरती पर किसी भी तरीके की कोई परछाई सूर्य की पड़ नहीं पाती है और वही जो घटना है उसको सूर्य ग्रहण कहते हैं। और ये सूर्य ग्रहण इसलिए खास था क्योंकि साल 2024 का सबसे पहला सूर्य ग्रहण था, पूर्ण सूर्य, सूर्य ग्रहण था। और ये जो सूर्य ग्रहण था ये 50 सालों का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण भी था। और इसके अलावा ये जो खगोलीय घटना कल हुई रात नौ बजकर दस मिनट के आसपास, जो दो बजे तक चली रात तक, ये जो सूर्य ग्रहण था ये साल 2044 तक दोबारा देखने को नहीं मिलेगा। अगस्त महीने के बाद ही हो सकता है साल 2044 कि उसके बाद इस तरीके की खगोलीय घटना बनती हुई दिखे। तो इसी वजह से ये जो वीडियो फुटेज था ये चर्चा में आया जो Elon Musk ने ट्वीट किया था। आपका इस पर क्या कहना है, क्या आप कहना चाहते हैं, अपना फीडबैक हम तक पहुंचा सकते हैं आप कमेंट सेक्शन के जरिए। और इसके अलावा तमाम न्यूज़ अपडेट्स के लिए अगर आपने News18 india के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन जरूर दबा दीजिए।